नमस्कार दोस्तों, Hamara Bharat यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। लाल बहादुर शास्त्री जी का जन्म परिचय और उसकी उपलब्धियाँ। लाल बहादुर शास्त्री जी का जन्म 2 अक्टूबर 1904 को मुगल सराय, उत्तर प्रदेश में मुंशी शारदा प्रसाद श्रीवास्तव के यहाँ हुआ था। इनके पिता प्राथमिक विद्यालय में शिक्षक थे। ऐसे में सब उन्हें मुंशी जी ही कह के पुकारते थे। बाद में उन्होंने श्री, बाद में उन्होंने राजस्व विभाग में क्लर्क की नौकरी कर ली थी। लाल बहादुर जी की माँ का नाम राम दुलारी था। परिवार में सबसे छोटा होने के कारण बालक लाल बहादुर को परिवार वाले प्यार से नन्हे कहकर ही बुलाया करते थे। जब नन्हे अठारह महीने के हुए तब दुर्भाग्य से उनके पिता का निधन हो गया। उसकी माँ राम दुलारी अपने पिता हजारीलाल के घर मिर्जापुर चली गई। कुछ समय बाद उनके नाना की भी मृत्यु हो गई। बिना पिता के बालक नन्हे की परवरिश करने में उसके मौसा रघुनाथ प्रसाद ने उसकी माँ का बहुत सहयोग किया। ननिहाल में रहते हुए उसने प्राथमिक शिक्षा ग्रहण की। उसके बाद की शिक्षा हरीशचंद्र हाई स्कूल और काशी विद्यापीठ में हुई। काशी विद्यापीठ से शास्त्री की उपाधि मिलते ही शास्त्री जी ने अपने नाम के साथ जन्म से चला आ रहा जाति सूचक शब्द श्रीवास्तव हमेशा के लिए हटा दिया और अपने नाम के आगे शास्त्री लगा दिया। इसके बाद शास्त्री शब्द लाल बहादुर के नाम का प्राप्य ही बन गया। बाद के दिनों में मरो नहीं मारो का नारा लाल बहादुर शास्त्री जी ने दिया, जिससे ये क्रांति को पूरे देश में प्रचंड किया। उनका दिया हुआ एक नारा और था, जय जवान जय किसान, लोगों की जुबान पर आज भी मौजूद है। भारत में ब्रिटिश सरकार के खिलाफ महात्मा गांधी द्वारा चलाए गए असहयोग आंदोलन के एक कार्यकर्ता लाल बहादुर शास्त्री थोड़े समय 1921 के लिए जेल भी गए। 1921 में जेल भी गए। रिहा होने पर उन्होंने एक राष्ट्रवादी विश्वविद्यालय काशी पीठ, वर्तमान में महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ में अध्ययन किया और स्नातकोत्तर शास्त्री शास्त्रों का विद्वान की उपाधि पाई। संस्कृत भाषा में स्नातक स्तर तक की शिक्षा प्राप्त करने के बाद वे भारत सेवक संघ से जुड़ गए और देश सेवा का व्रत लेते हुए यहीं से अपने राजनीतिक जीवन की शुरुआत की। शास्त्री जी सच्चे गांधीवादी थे, जिन्होंने अपना सारा जीवन सादगी से बिताया और उसे गरीबों की सेवा में लगाया। भारतीय स्वाधीनता संग्राम के सभी महत्वपूर्ण कार्यक्रमों में वे, आंदोलनों में वे उनकी सक्रिय भागीदारा भागीदारी हमेशा रही और उसके परिणाम स्वरूप उन्हें कई बार जेलों में भी जाना पड़ा। स्वाधीनता संग्राम के जिन आंदोलनों में उनकी महत्वपूर्ण भूमिका रही, उनमें 1921 का असहयोग आंदोलन 1930 का दांडी मार्च तथा 1942 का भारत छोड़ो आंदोलन उल्लेखनीय है।
शास्त्री जी के राजनीतिक दिग्दर्शकों में पुरुषोत्तम दास टंडन और पंडित गोविंद बल्लभ पंत के अतिरिक्त जवाहरलाल नेहरू भी शामिल थे। सबसे पहले उन्नीस सौ उनतीस में इलाहाबाद आने के बाद उन्होंने टंडन जी के साथ भारत सेवक संघ की इलाहाबाद इकाई के सचिव के रूप में काम करना शुरू कर दिया था। इलाहाबाद में रहते हुए ही नेहरू जी के साथ उनकी निकटता बढ़ी। इसके बाद तो शास्त्री जी का कद निरंतर बढ़ता ही चला गया और एक के बाद एक सफलता की सीढ़ियाँ चढ़ते हुए वह नेहरू जी के मंत्रिमंडल में गृह मंत्री के प्रमुख पद तक पहुँच चुके, पहुँच गए। 1961 में गृह मंत्री के प्रभावशाली पद पर नियुक्ति के बाद उन्हें एक कुशल मध्यस्थ के रूप में प्रतिष्ठा मिली। तीन साल बाद जवाहरलाल नेहरू के बीमार पड़ने पर उन्हें बिना किसी विभाग का मंत्री नियुक्त किया गया और नेहरू की मृत्यु के बाद जून उन्नीस में वह भारत के प्रधानमंत्री बने। उन्होंने अपने प्रथम संवाददाता सम्मेलन में कहा था कि उनकी पहली प्राथमिकता खाद्यान्न मूल्यों को बढ़ने से रोकना है और वे ऐसा करने में सफल भी रहे। उनके क्रियाकलाप सैद्धांतिक न होकर पूरी तरह से व्यवहारिक और जनता की आवश्यकताओं के अनुरूप थे। निष्पक्ष रूप से देखा जाए तो शास्त्री जी का शासनकाल बेहद कठिन रहा। भारत की आर्थिक समस्याओं से प्रभावी ढंग से न निपट पाने के कारण शास्त्री जी की आलोचना भी कई बार हुई। लेकिन जम्मू कश्मीर के विवादित प्रांत पर पड़ोसी पाकिस्तान के साथ 1965 में हुए युद्ध में उनके द्वारा दिखाई गई दृढ़ता के लिए उनकी बहुत प्रशंसा हुई। ताशकंद में पाकिस्तान के राष्ट्रपति अयूब खान के साथ युद्ध न करने की ताशकंद घोषणा के समझौते पर हस्ताक्षर करने के बाद उनकी मृत्यु हो गई। शास्त्री जी को उनकी सादगी, देशभक्ति और ईमानदारी के लिए आज भी पूरा भारत श्रद्धापूर्वक याद करता है। उन्हें मरणोपरांत वर्ष उन्नीस सौ छियासठ में भारत रत्न से भी सम्मानित किया गया और उनकी रहस्यमय मौत आज भी एक रहस्य ही बनी हुई है, क्योंकि उनकी मृत्यु के बाद लोगों ने किसी ने भी, भारत के किसी भी व्यक्ति ने उसकी डेड बॉडी का, शरीर का पोस्टमार्टम कराने से कोई रुचि नहीं ली। ऐसा आज भी उनका परिवार इसके लिए जूझ रहा है, लेकिन दुर्भाग्य है कि आज भी उसकी मृत्यु को न्याय नहीं मिला। मैं तो मानता हूँ कि उनकी रहस्यमय मौत एक अचानक मृत्यु नहीं थी, एक हत्या लगती है।